हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे और आपकी तैयारी बढ़िया चल रही होगी। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे टेन मोस्ट इंपॉर्टेंट grammar के रूल्स जो आने वाले आपके किसी भी एग्जाम्स में लिए एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। आप उन्हें अच्छे से रिवाइज़ कर लेना एग्जाम से पहले। और ये पीडीएफ जो है इसका, इस पीपीटी का आप स्क्रीनशॉट मत लेना, नहीं तो एरर के स्क्रीनशॉट आप ले लोगे, क्योंकि मैंने सारे यहाँ पे एरर रखे हैं ताकि मैं उसको यहाँ पे समझा सकूँ। तो इसको करेक्शन करके मैं एरर फ्री पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में दूंगा, वो ज्वाइन करके आप वहाँ से डाउनलोड करके अपना रिवीजन इसको पढ़ के कर लेना, ठीक है। और कुछ बातें मैं आपको इसमें बता दूँ कि कोई भी अपन यहाँ पे पूरा grammar नहीं पढ़ रहे हैं तो कुछ एक्सेप्शंस यहाँ पे स्किप हो सकते हैं और कुछ चीज़ें मिस हो सकती है, तो उन सब की टेंशन टेंशन मत लेना। आपको जो मैं बता रहा हूँ उस रूल को आप डायरेक्ट इंप्लीमेंट कर सकते हो, डायरेक्ट वो आपको क्वेश्चन में देखने को मिल जाएगा। बस इतना आपको करना है एग्जाम से पहले, ठीक है। और एक चीज़ मैं यहाँ पे बता दूँ आपको कि आप गलती क्या करते हो एरर डिटेक्शन बनाते वक्त, वो गलती मुझसे भी होती है, सभी से होती है, क्योंकि समझ में आता नहीं है। जैसे यहाँ से यहाँ तक आपको एरर दिया हुआ है, बीच में कुछ पार्ट्स हैं उसके, तो गलती ये होती है कि हमें ये नहीं पता चलता किस पार्ट में एरर है, और ये वो पार्ट नहीं देख पाते, इसी वजह से एरर नहीं पहचान पाते, चाहे फिर उसको तीन बार पढ़ लो या चार बार पढ़ लो, नहीं समझ में आएगा। तो वो एरर किस पार्ट में देखना है ये भी मैं आपको इसमें बताऊंगा। फिलहाल मैंने सिर्फ रूल्स ऐड किए हैं, फिर कभी अपन एक्सरसाइज भी ज़रूर करेंगे इसी तरह से, ठीक है। तो किस पार्ट में एरर देखते हैं, जैसे मैंने आपको सेंटेंस का रूल का स्ट्रक्चर बता दिया किसी भी रूल का, जैसे कि हेड प्लस we three मैंने आपको बता दिया, तो आपको फिर सेंटेंस में ये ढूंढना है और ये ध्यान रखना है, ठीक है। कब हैज़ आता है, कब हैव आता है, सिंगल फॉर्म कब आती है और प्लूरल कब आती है, है ना। ये सब चीज़ों का ध्यान रखोगे तो एरर बना पाओगे। चलो स्टार्ट करते हैं, पहले रूल पे चलते हैं। सबसे पहला रूल है नाउन का पार्ट ए। देखो इसमें क्या होता है, मैं आपको स्ट्रक्चर बता देता हूँ पहले कि मैं आपको कैसे बताने वाला हूँ। सबसे पहले यहाँ पे रहेंगे एरर, फिर यहाँ पे रहेगा उसका एक्सप्लेनेशन, फिर लास्ट में रहेंगे कुछ एग्जाम्पल्स। तो हर स्लाइड में इसी तरह से रहेगा, आप समझते जाना। तो इसको रीड करो, इसमें कुछ एरर है आप समझो, फिर अपन इसको करेक्ट करते हैं। Fabric scissor comes in all shapes and sizes. तो कुछ ऐसे नाउन होते हैं जो हमेशा अपने प्लूरल फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, उनका कभी भी सिंगुलर नहीं होता है, ठीक है। और जो भी चीज़ हमें पेयर में दिखती हैं, जैसे कि जीन्स हुआ, ट्राउजर्स हुआ, ये इनके प्लूरल फॉर्म में होते हैं, इनके स्पेलिंग के लास्ट में एस आता है। तो फैब्रिक सिजर्स होगा यहाँ पर एस, क्योंकि सिजर भी पेयर में होती है, तो fabric scissors comes in all shapes and sizes. अच्छा ये ठीक है, यदि ये प्लूरल फॉर्म में होता है तो इसके बाद जो आएगा, जो इसको फॉलो करेगा वो भी वर्ब प्लूरल होना चाहिए। तो ये जो है कम्स जो लिखा है ये सिंगुलर है, तो यहाँ से एस को हमें कट करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये इस सेंटेंस में एरर था। तो fabric scissors come in all shapes and sizes, अब ये करेक्ट सेंटेंस है, ठीक है। वेयर आर माई ट्राउजर, तो वेयर आर माई ट्राउजर नहीं होगा, वेयर आर माई ट्राउजर्स होगा, क्योंकि एस आएगा, ये प्लूरल में हमेशा रहता है, ठीक है। तो ये आपका है रूल नंबर वन का पार्ट ए। ये सारे वर्ड्स इस तरह से होते हैं, trousers, scissors, jeans, sunglasses, glasses, headphones. इस तरह के कुछ और भी एग्जाम्पल्स आप गूगल से पढ़कर देखना। यदि आपको ये सेंटेंस में दिखते हैं तो आपको तुरंत क्लिक करना चाहिए कि ये नाउन का कौन सा रूल है। कुछ फॉर्म में अपने प्लूरल में ही एग्जिस्ट करते हैं, तो मुझे इसको यहाँ पे देखने की ज़रूरत है कि एस लगा है या नहीं, उसके बाद जो वर्ब आई है वो हेल्पिंग वर्ब या जो भी उसके बाद आया है वो किस तरह से है, ठीक है। अब अगला देखते हैं नाउन का पार्ट बी। इसी में जो वो था उसमें सिर्फ कुछ वर्ड्स प्लूरल होते हैं, लेकिन इसमें क्या होता है, नाउन के कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जो हमेशा अपने सिंगुलर फॉर्म में ही एग्जिस्ट करते हैं, यानी कि उनका प्लूरल नहीं होता, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे पढ़ो, the room looks different with the furnitures. तो फर्नीचर जो है अपने आप में एक सिंगुलर वर्ड ही है और सिंगुलर ही उसको हम लिखते हैं, ये प्लूरल नहीं होता इसका। तो आप ये जो ऐसे है यहाँ पे इसको हटा दो, ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। The room looks different with the furniture, सही हो गया। She has some lovely pieces of jewellery, तो some lovely pieces of jewellery, भले ही पीसेस लिखा हो यहाँ पे प्लूरल, लेकिन ज्वेलरी हमेशा कैसा होता है, सिंगुलर होता है। तो यहाँ पे आई ई एस नहीं आएगा, यहाँ पर आएगा वाई, ठीक है। भले ही उसके पास ज्वेलरी का एक सेट हो, भले ही ज्वेलरी के पाँच सेट हो, लेकिन आएगा यहाँ पे jewellery he. She has some lovely pieces of jewellery. इसी तरह से इसमें देखो, technologies has had an irreversible impact on society. तो टेक्नोलॉजीज नहीं होता, टेक्नोलॉजी सिंगुलर में एग्जिस्ट करता है इस तरह से, जैसे यहाँ पे लिखा है टेक्नोलॉजी, ठीक है। तो ये कुछ वर्ड्स हैं, उसके एग्जाम्पल्स हैं advice, technology, jewellery, poetry, scenery, information, ये सब हैं। तो ये अपने सिंगुलर फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। आपको यदि सेंटेंस में दिखते हैं और इनके बाद कुछ ऐसा दिखता है या आर लिखा हुआ है, है ना, प्लूरल चीज़ लिखी हुई है, तो उसको आपको कट करके क्या करना है, इस करना है, तो उसी पार्ट में आपका जो है एरर होगा। समझ में आ गई। तो ये दो रूल थे नाउन के, ये इंपॉर्टेंट मैंने यहाँ पे ऐड किए हैं। अगले रूल पे अपन चलते हैं, ये है हैज़ और हैव का रूल, ठीक है। वीडियो यदि फास्ट लगे तो आप अपने हिसाब से उसको स्लो करके या रिपीट मोड पे देख लेना, पर मुझे इनको कम टाइम फ्रेम में ख़त्म करना है। देखो हैज़ हैव का क्या रूल होता है। हैज़ अपन कब लगाते हैं, सिंगुलर व्यक्ति के लिए लगाते हैं, प्लूरल अपन का हैव कब लगाते हैं, प्लूरल के लिए लगाते हैं। इस तरह से अपन यूज़ करते हैं सेंटेंस में। जब भी हमें आपको हैज़ हैव दिखता है तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको पहचानना है कि इसमें क्या एरर है। यदि आपको सेंटेंस में हैज़ हैव दिखता है तो आप उसके आगे पीछे देखो कि उसने सही यूज़ उसका किया है या नहीं किया है, ठीक है। तीन चीज़ें होती हैं इसमें, मैं आपको बताता हूँ, हैज़, हैव और एक हैड होता है, ठीक है। ये तीन चीज़ें होती हैं। हैज़ हैव को हम यूज़ करते हैं, हैव को पहले बताता हूँ मैं। हैव को हम दो तरीके से यूज़ करते हैं। एक हम करते हैं हेल्पिंग वर्ब में यूज़, कोई भी सेंटेंस प्रेजेंट परफेक्ट बनाने के लिए हेल्पिंग वर्ब का यूज़ किया जाता है, और एक हैव का यूज़ हम करते हैं पोजीशन शो करने के लिए। तो दोनों के एक एक एग्जाम्पल भी मैं आपको देता हूँ। पोजीशन का मतलब मेरे पास कोई चीज़ है ये दिखाना, हैव से सेंटेंस बनाया जाता है इसको बताने के लिए। देखो, I have, I have a big house, तो मेरे पास एक बड़ा घर है, ये मैंने हैव से पोजीशन दिखा दिया। हेल्पिंग वर्ब से किस तरह दिखाऊंगा, I have to go to school या कॉलेज या मार्केट, कुछ भी ले लो, ठीक है। I have to go to school, market, इस तरीके से। तो यहाँ पे मैंने हेल्पिंग वर्ब यूज़ करके एक प्रेजेंट परफेक्ट टेंस बनाया है और यहाँ पे पोजीशन का यूज़ करके दिखाया, ठीक है। अब हैज़ कब यूज़ करते हैं और हैव कब यूज़ करते हैं, ठीक है, ये देखते हैं अपन।
देखो हैव यूज़ किया जाता है आई, वी और दे के साथ, ठीक है, और हैज़ यूज़ किया जाता है शी, ही और इट के साथ। इट में कोई थर्ड पर्सन भी आ सकता है, किसी का नेम भी आ सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको सेंटेंस में जब भी दिखेगा हैव हैज़ तो आपको ये पहचानना है कि उसके बाद जो वर्ब आ रही है वो कैसी है, ठीक है, और ये अपने आप में खुद कैसे हैं, ठीक है। अब हेड का यूज़ मैं आपको बताता हूँ। जैसे हैज़ और हैव होते हैं ना, तो आपको उनको पर्टिकुलर सेंटेंस बनाने पड़ेंगे। कैसे? हैव के साथ आप ये सब होगा तो उसके साथ आप हैव के साथ बनाओगे, हैज़ होगा तो आप इन सब के साथ बनाओगे। लेकिन हेड में आप इन दोनों के साथ ही सेंटेंस बना सकते हो। लेकिन हेड की प्रॉपर्टी क्या है? हेड के लिए आप पास्ट में कोई भी सेंटेंस बनाना चाहते हो, पास्ट परफेक्ट सेंटेंस बना सकते हो। जैसे कोई काम जो है पास्ट में कंप्लीट हो चुका है तो वो आप हेड से सेंटेंस बनाओगे। यहाँ कुछ एग्जांपल आपको हैज़ हैव के मैं बता देता हूँ। आई हैव अ कैट, तो यहाँ पे पोजीशन दिखा रहा है कि मेरे पास एक कैट है, तो I have a car, I have a mobile, I have a dog, कुछ भी होगा तो जो चीज़ मेरे पास है उसको मैं बोलूँगा। उसका नेगेटिव कैसे बन जाएगा? I don't have a cat. इसी तरीके से यदि मुझे दे के साथ बनाना है तो they have a nice car, they don't have a nice car. तो यहाँ पे हैव आया है और दे आया है क्योंकि हैव के साथ आई दे का अपन यूज़ करते हैं, आई वी दे का, ठीक है। इस तरह से यहाँ पे देखो हैज़ है, शी हैज़ अ डॉग। अब I have a dog, she has a dog. यदि शी यहाँ पर आ गया है, किसी और की बात कर रहे हैं और वो सिंगुलर पर्सन है, तो उसके लिए अपन यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे? हैज़ यूज़ करेंगे, ठीक है। और यहीं पे यदि मैं शी की जगह कर दूँ दे, तो यहाँ पे ये प्लूरल हो गया, तो उसके बाद क्या आएगा? प्लूरल वर्ब आएगी, यानी कि दे हैव अ डॉग, इस तरीके से। Jamie has an exam tomorrow, मैंने बताया था इट की जगह थर्ड पर्सन यूज़ कर सकता हूँ, तो Jamie has an exam tomorrow, Jamie का कल एग्जाम है। तो इस तरीके से हैव हैज़ का यूज़ किया जाता है। आप अच्छे से देखना, हैव और हैज़ सेंटेंस में आपको दिखता है तो आपको उसमें एरर पहचानना है कि इसका सही यूज़ किया है या नहीं किया है, ठीक है। आगे मैं कुछ आपको प्रैक्टिस भी इसमें करवाऊंगा। अगली स्लाइड पे चलते हैं और मैं आपको हेड का यूज़ बताता हूँ। देखो हेड जब भी आपको सेंटेंस में दिखे तो आपको ध्यान रखना है, हेड का जो स्ट्रक्चर होता है वो होता है हेड प्लस वी थ्री, यानी कि वर्ब की थर्ड फॉर्म। कोई ये जो सेंटेंस बनाता है कौन सा बनाता है? पास्ट परफेक्ट सेंटेंस बनाता है। पास्ट परफेक्ट में क्या होता है, देखो ज़्यादा टेंस में घुसने की जरूरत नहीं है आपको। पास्ट परफेक्ट सेंटेंस में क्या होगा, कोई काम कंप्लीट हो चुका है पास्ट में, ठीक है, अब उसका कोई प्रभाव बाकी नहीं है, कोई इफेक्ट उसका बाकी नहीं है। लेकिन किसी काम का यदि इफेक्ट अभी भी हो प्रेजेंट में तो उसके लिए हम हैव से भी सेंटेंस बना सकते हैं, ठीक है। लेकिन इस रूल में आपको हेड प्लस वी थ्री का ध्यान रखना है। Had always takes third form of verb. यदि मैं यहाँ पे लिख दूँ I had eat my breakfast, ऐसा लिखता हूँ तो ये गलत हो जाएगा। तो I had ईटन होगा, I had ईटन, जो भी फॉर्म आएगी वर्ब की वो कैसी आएगी, थर्ड आएगी हेड के बाद, ठीक है। हेड के साथ आप कैसे सेंटेंस बना सकते हो, जैसे मैंने बताया ही, हैव और हैज़ के लिए मैंने बताया था अलग अलग इट ही शी, लेकिन यहाँ पे आप हैव के साथ सभी के साथ सेंटेंस जो है बन सकता है, प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा सकते हो उसके बाद, ठीक है। यहाँ पे कुछ एग्जांपल मैंने दी है, आप देखो Sara had finish her work then she went home. देखो सारा हैड फिनिश तो सही है, लेकिन यहाँ पे ईडी आना चाहिए था, फिनिश्ड यानी कि पास्ट परफेक्ट। यहाँ पे वर्ब की कैसी फॉर्म आएगी, थर्ड फॉर्म आएगी। Sara had finished her work then she went home.
उसके बाद वो घर चले गए। अच्छा, एक रूल और होता है सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में, वो ये होता है कि जैसे आपने हेड के बाद वी थ्री लगाना है, ठीक है, तो ये तो परफेक्ट है, यहाँ पे हेड के बाद अपन ने करेक्ट कर दिया ईडी, लेकिन यहाँ भी देखो, यहाँ पे भी एक जो है वर्ब की सेकंड फॉर्म आई है। देखो क्या होता है, गो होता है फर्स्ट, फिर वेंट होता है सेकंड, और थर्ड होता है गॉन। तो यहाँ पे भी यदि मैं थर्ड लिखता तो फिर तो गॉन आना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे थर्ड क्यों नहीं आई, उसका रीजन मैं आपको बताता हूँ। हेड के जस्ट बाद तो आप थर्ड फॉर्म लिखोगे ही, लेकिन उसके बाद यदि वापस से कोई ऐसी चीज़ आ रही है, मतलब पास्ट की चीज़ आ रही है, तो आप उसमें सेकंड फॉर्म लिखोगे। क्यों? क्योंकि जो चीज़ पहले होती है किसी भी काम में, कोई काम दो एक साथ हो रहे हैं, जो चीज़ पहले होती है उसको हम थर्ड फॉर्म में लिखते हैं, उसके बाद जो आता है उसकी सेकंड फॉर्म आती है। यानी कि, अ, जैसे ही मैं घर पहुंचा, by the time I had arrived home, है ना, तो जैसे ही मैं घर पहुंचा तब तक, अ, लाइट जा चुकी थी। तो लाइट पहले गई थी या पहले मैं घर पहुंचा, तो ये आपको डिसाइड करना पड़ेगा। थोड़ी सी गलती मुझसे हुई बताने में। जैसे कि, अ, एम्बुलेंस बुलाई तो पहले एक्सीडेंट हुआ होगा, फिर एम्बुलेंस बुलाई होगी। तो इस तरह से सेंटेंस जो बनते हैं, कंडीशनल सेंटेंस एक, अ, मैं आपको दिखाऊंगा आगे, तब आपको यहाँ पे हेड के तुरंत बात करना होता है, अ, थर्ड फॉर्म यूज, उसके बाद आता है सेकंड, ठीक है। चलो इसमें ज़्यादा नहीं जाते, अगला देखते हैं इसमें example, I washed the floor when the painter had go, तो गो नहीं होगा, हेड के बाद आती थर्ड फॉर्म तो हो जाएगा गॉन, तो ये करेक्ट हो गया, ये करेक्ट हो गया, समझ गए। तो हेड के प्लस आता है वी थ्री, हेड सेंटेंस में दिखता है तो वर्ब की थर्ड फॉर्म उसके बाद ढूंढना है या है या नहीं है, ठीक है, वो आपका एरर वहां से पता चल जाएगा। कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे आपके लिए ऐड किए हैं, हैज have had तीनों के ही ये हैं, आप इनमें देखो, पॉज करके वीडियो को चाहो तो बना लो। अब मैं इनको फिल कर देता हूँ, ठीक है। शी के साथ क्या लगता है, हैज लगता है। शी हैज थ्री चिल्ड्रन, उसके तीन बच्चे हैं, ठीक है। We dash a meeting last week, last week की बात हो रही है, हफ्ता जा चुका है, यानी कि ये पास्ट में एक परफेक्ट, अ, टेंस यहाँ पे बनाया हुआ है। ऐसा काम जो इसका इफेक्ट अब बाकी नहीं है, वो खत्म हो चुका है। और वी के साथ क्या लगता है, हैव लगता है, लेकिन काम तो खत्म हो गया, इफेक्ट खत्म हो गया, तो यहाँ पे क्या आएगा, हैड आएगा, ठीक है। We had a meeting last week. They have a big house, यहाँ पे पोजीशन दिखा रहा है कि उनके पास एक बड़ा घर है, तो they have a big house, ठीक है। You have to finish your homework, तुम्हें अपना काम, अ, होमवर्क खत्म करना होगा। You have to finish your homework. अब होमवर्क उसने थोड़ा किया भी होगा, थोड़ा बाकी भी होगा और उसे करना भी होगा, लेकिन उसका अभी प्रभाव बाकी है, होमवर्क अभी भी किया जा सकता है। तो एक प्रेजेंट में कंटिन्यूस ये सेंटेंस बन गया है, you have to finish your homework, ठीक है। प्रेजेंट कंटिन्यूस नहीं, sorry, uh, present perfect, you have to finish your homework. I had a great time at the event. अब इवेंट जो है वो पास्ट का सेंटेंस है, इवेंट हो चुका है, तो यहाँ पे क्या आएगा, I had a great time at the event, ठीक है। तो इस तरह से आपको इनमें यूज़ करना थी चीज़ें। उम्मीद करता हूँ ये आपको हैज़ एफ का डिफरेंस समझ में आया होगा और हेड को कब और कैसे यूज़ करते समझ में आया होगा। अपन चलते हैं अगले रूल पे, रूल नंबर फोर। ये है वन ऑफ द का रूल और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सेंटेंस में जब ये दिखता है तो पता नहीं चलता कि एरर कहाँ पे है, क्यों? क्योंकि स्पेलिंग सारी करेक्ट दिखती हैं, स्ट्रक्चर सारे करेक्ट दिखते हैं। कुछ यहाँ पे यूसेज का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जैसे मैं आपको बताऊं, एक एरर ऑफ ओमिशन का इसमें एरर बनता है। एरर ऑफ ओमिशन का मतलब होता है कि कोई चीज़ कभी-कभी स्किप हो जाती है सेंटेंस में, गिवन होना, लेकिन वहाँ पे वो प्रेजेंट होना चाहिए, ठीक है। और मैं बताता हूँ कैसे, देखो वन ऑफ द जब भी आपको सेंटेंस में दिखेगा तो इसके बाद जो सब्जेक्ट आता है वो हमेशा कैसा होता है, वो प्लूरल होता है, ठीक है, क्योंकि हम बहुत सारों में से किसी एक की बात कर रहे हैं। वन ऑफ द टीचर्स, तो टीचर्स जो है यहाँ पे एस के साथ आएगा, यानी कि प्लूरल फॉर्म में आएगा। वन ऑफ द स्टूडेंट्स, तो एस आएगा उसके बाद, तो बहुत सारे टीचर्स या स्टूडेंट्स में से हम किसी एक की बात कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। वन ऑफ द उसके बाद जो है वो प्लूरल आएगा, उसके बाद जो आएगा वो सिंगुलर आएगा, ठीक है। वन ऑफ द प्लेयर्स, क्यों सिंगुलर आएगा, इज वेरी टैलेंटेड, यदि मैंने यहाँ पे लिखा है तो ये जो इज आया है ना, ये मैं फर्स्ट वन ऑफ द के लिए मैं यहाँ पे इज लिख रहा हूँ, तो मुझे यहाँ पे एस लगा है, इसको देख के यहाँ पे आर वगैरह लिखने की ज़रूरत नहीं है, प्लूरल नहीं आएगा, यहाँ पे सिंगुलर आएगा। देखो कैसे, अब एग्जाम्पल में देखो, वन ऑफ द स्टूडेंट नहीं होगा, वन ऑफ द स्टूडेंट्स होगा। One of the students was selected to visit NASA. देखो वॉज आया तो वॉज किसके लिए आया, ये वन स्टूडेंट के लिए आया जिसकी हम बात कर रहे हैं, जो नासा जाने के लिए सिलेक्ट हुआ है, ठीक है। She is one of the best players, तो यहाँ पे भी प्लूरल आएगा क्योंकि वन ऑफ द के बाद जो जिसकी भी हम बात कर रहे हैं, जैसे प्लेयर्स में से किसी की बात करें तो कैसा आएगा, प्लूरल आएगा। She is the one of the best players. One of my friends is a scientist, मेरा एक दोस्त कई दोस्त में से, यानी कि फ्रेंड्स में से एक फ्रेंड जो है वो साइंटिस्ट है, तो यहाँ पे क्या आया, इज आया, यहाँ पे आर नहीं आया, तो ये भी करेक्ट हो गया, ये भी करेक्ट, ये भी करेक्ट, ठीक है, एस इनमें लगाना था। अब ये वाला आप सेंटेंस देखो, one of the players who has won the gold medal is my friend, तो यहाँ पे ये जो सेंटेंस है आप देखो करेक्ट है या नहीं। आपको लग रहा होगा कि यहाँ पर वन ऑफ द आया है, वन ऑफ द के बाद यहाँ पर इज आया है, तो ये करेक्ट है, ये करेक्ट नहीं है, ये रॉन्ग है। आपको हमेशा ध्यान रखना है वन ऑफ द में दो तरीके से रूल बनता है, एक ये जो पहले मैंने बताया, दूसरा ये कि वन ऑफ द के बाद प्लूरल तो आएगा ही, ये देखो करेक्ट है, प्लूरल आया है, वन ऑफ द के बाद प्लूरल तो आएगा ही, लेकिन यदि उस प्लूरल के बाद कोई रिलेटिव प्रोनाउन आपका आ जाता है, रिलेटिव प्रोनाउन क्या होता है, हु विच दैट, यानी कि जो नाउन को रिप्लेस करने के लिए, है ना, नाउन का रिपीटिशन अवॉइड करने के लिए प्रोनाउन यूज़ किया जाता है, वो यदि आ जाता है प्लूरल सब्जेक्ट के बाद, तो यहाँ पे जो है ये हैज़ जो है चेंज हो जाके क्या हो जाता है, हैव हो जाता है, यानी कि सिंगुलर नहीं होगा फिर प्लूरल होगा। स्ट्रक्चर आप समझ लो, यदि लिखा है वन ऑफ द तो सब्जेक्ट तो यहाँ पे प्लूरल आएगा ही, लेकिन उसके बाद जो वर्ब आएगी आपकी वो कैसी आएगी, वो भी प्लूरल आएगी। कब कब आएगी, जब यहाँ पे लिखा होगा हु, विच या दैट, ठीक है। ये क्या है, ये रिलेटिव प्रोनाउन है जो कहाँ होगा, दो प्रोनाउन के बीच, दो प्लूरल के बीच में होगा। तो वन ऑफ द के बाद कोई प्लूरल सब्जेक्ट जिसकी भी बात हो रही है, उसके बाद यदि कोई रिलेटिव प्रोनाउन दिया है हु विच दैट, तो उसके बाद जो वर्ब आएगी वो कैसी आएगी, प्लूरल आएगी। जैसे यहाँ पे हैज़ नहीं आएगा, हैव आएगा, ठीक है। तो इस तरह से और एग्जाम्पल्स यदि आप देखोगे तो आपको ये बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं रहेगा। यहाँ से ट्रिविया मैंने लिख दिया है, आप यदि चाहो तो ये पढ़ लो शॉर्ट में इन्फॉर्मेशन, बाकी मैंने समझा दिया। चलते अगले रूल पे, ये भी सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का एक रूल है। इसमें देखो आपको मैं पहले रूल समझाता हूँ क्या होता है।
आप चाहो तो पॉज करके वीडियो को एरर पहचानने की कोशिश करो, फिर मैं जब करेक्ट बताऊंगा तो आप देखना क्या गलती हुई आपसे। When a singular noun or pronoun is connected with another noun or pronoun by using words like, देखो कोई भी दो नाउन, ठीक है, किसी भी एक सेंटेंस में या फिर कोई एक नाउन प्लस उसी के रिप्लेसमेंट के लिए प्रोनाउन, यदि हम इस तरह से स्ट्रक्चर किसी भी सेंटेंस में यूज करते हैं, the father and the son, ठीक है, तो पापा और बेटा, ठीक है, the principal and the teacher, तो दो नाउन को हम किसी एक सेंटेंस में यूज करते हैं तो उसके बाद जो वर्ब आती है, उसके बाद जो वर्ब आती है वो सिंगुलर आती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हम सेंटेंस में कनेक्ट कर रहे हैं उनको विथ से, एज वेल एज से, बिसाइड से, टुगेदर विथ से या नो लेस देन से। तो इन चीज़ों को सेंटेंस में आपको देखना है। जब आपको कहीं एरर ना दिखे तो आप इनको देखो। यदि आपके सेंटेंस में ये लिखे हुए हैं तो आप ये देखो कि यदि एज वेल एज आया है तो जो दो नाउन या दो, एक नाउन एक प्रोनाउन को कनेक्ट किया है इससे, उसके बाद जो वर्ब आई है वो सिंगुलर है या प्लूरल है। प्लूरल है तो वो एरर है, सिंगुलर है तो वो करेक्ट है। कैसे? The shop with its articles, तो आर्टिकल्स यहाँ पे प्लूरल है, यहाँ पे वर आया है तो इसके लिए यहाँ पे इन्होंने वर लिख दिया, लेकिन ये गलत है। ये हमेशा किसके लिए आएगा? The shop के लिए आएगा। The shop was burn down, सिर्फ इसको मैं हटा दूं तो क्या बनेगा? The shop was burn down, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? वॉज आ जाएगा, तब ये करेक्ट होगा। The shop with its articles was burn down, क्यों? क्योंकि यहाँ पे विथ आया है, ठीक है। अगला देखो, the ship with its crew, ये देखो क्रू जो एक वर्ड वही मैंने बताया कुछ अपने प्लूरल फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं नाउन, उनमें से ये एक है, तो इसके लिए यहाँ पे वर या आर नहीं आएगा। The ship with its crew was saved, ठीक है, सिंगुलर आया, वॉज सेव्ड, उसे बचा लिया गया। Silver as well as gold, तो यहाँ पे देखो एज वेल एज से सिल्वर और गोल्ड दो नाउन को कनेक्ट किया है, तो इसीलिए यहाँ पर जो वर्ब आएगी वो कैसी आएगी? सिंगुलर आएगी, सिर्फ फर्स्ट को देखते हुए। Silver as well as gold is a precious metal, तो आर नहीं होगा यहाँ पे, आर अ प्रीशियस मेटल नहीं होगा, इज अ प्रीशियस मेटल होगा। The father as well as, फिर से एज वेल एज से कनेक्ट किया है, the father as well as his sons is very hard working, ठीक है, इज हार्ड वर्किंग या इज वेरी हार्ड वर्किंग, ठीक है। इस तरह से सेंटेंस में आपको ध्यान रखना है। इसको एक दो बार रीड करोगे आपको समझ में आ जाएगा। कुछ एग्जांपल्स खुद से बनाने की कोशिश आप करना। अगले रूल पे चलते हैं, रूल नंबर सिक्स, ये भी सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक और सबसे ज़्यादा एरर्स इसी से देखने को मिलते हैं, किसी से आए या ना आए इससे आना कंफर्म है, ठीक है। देखो क्या होता है कि कोई भी किसी भी सेंटेंस में, देखो सेंटेंस के पार्ट होते हैं, आप सेंटेंस के पार्ट को समझो। सेंटेंस हम स्टार्ट करते हैं, शुरू में एक सब्जेक्ट होता है, फिर उसके बाद हम हेल्पिंग वर्ब यूज़ करते हैं सेंटेंस को बनाने के लिए, कोई भी वर्ब यूज़ करते हैं, उसके बाद बाद में क्या होता है, ऑब्जेक्ट होता है। तो सब्जेक्ट जिस ऑब्जेक्ट मतलब जिस पर काम किया गया, सब्जेक्ट मतलब जिसके द्वारा किया गया, ठीक है। थोड़ा हिंदी में भी मैंने बता दिया। सब्जेक्ट यानी कि जिसकी बात हो रही है, तो यदि किसी भी सेंटेंस में एक सब्जेक्ट है वो सिंगुलर है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो उसके बाद जो वर्ब आएगी वो कैसी आएगी, उसको फॉलो करने के लिए सिंगुलर वर्ब आएगी। और कोई भी सब्जेक्ट यदि कि सब्जेक्ट में प्लूरल है, यानी कि सब्जेक्ट प्लूरल, तो उसके बाद जो वर्ब आएगी वो कैसी आएगी, प्लूरल वर्ब आएगी। तो ये आपको इसमें ध्यान रखना है, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का रूल है, किसी सेंटेंस में सबसे पहले ये देखना होता है। अब यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल मैंने लिख दिए हैं, ये एक ईजी रूल है, थोड़ा अच्छे से इसको ध्यान रखना, लेकिन अक्सर ये पूछा जाता है।
माय ग्रैंडफादर, अब ग्रैंडफादर जो है वो सिंगुलर है, मेरे दादाजी अकेले पर्सन की बात हो रही है, तो उनके बाद जो वर्ब आई वो कैसी आई, प्लूरल, सिंगुलर आई, जैसे ट्रेन्स, ठीक है। माय ग्रैंडफादर ट्रेन्स डॉग्स, ठीक है, वो डॉग्स को ट्रेन करते हैं। तो यहाँ पे आप ये मत देखो कि डॉग्स में एस लगाए, ट्रेन्स में एस लगाए, ये ट्रेन्स बिल्कुल करेक्ट है, यहाँ पे सिंगुलर आएगा। She owns the red car, है ना, उसके पास रेड कार है। अब शी कैसी है, अकेली है, एक पर्सन की बात हो रही है, तो she owns आया, she own नहीं आया, she owns आया, यानी कि सिंगुलर सब्जेक्ट है तो सिंगुलर वर्ब आई है, she owns the red car. अगला देखो यहाँ पे प्लूरल सब्जेक्ट के दो एग्जांपल लिखे, my grand parents, grand parents में दादा भी आ गए, दादी भी आ गई, दोनों मिलकर डॉग्स को ट्रेन करते हैं, तो यहाँ पे एस नहीं आया, सिर्फ ट्रेन आ गया। My grandparents train dogs, ठीक है। दे, दे यहाँ पे कैसा हो गया, प्लूरल हो गया, शी तो सिंगुलर था, तो दे यहाँ पे जो प्लूरल लोगों की कुछ बात कर रही है, दे ओन मतलब उनके पास है, तो यहाँ पे कैसा आया, प्लूरल आया, they own the red car, ठीक है। इस तरह से आप और एग्जाम्पल्स बनाना, आ, मैं आपको आगे प्रैक्टिस भी इसमें कुछ कराऊंगा तो उसमें आप बना के देखना, ठीक है। अपन चलते हैं अगले रूल पे, आपके छह रूल हो गए यहाँ से। सातवां रूल क्या है, रूल ऑफ प्रॉक्सिमिटी है। रूल ऑफ प्रॉक्सिमिटी देखो मैं क्या बताता हूँ क्या होता है कि कोई भी दो सेंटेंस यदि और से नॉर से जुड़े हुए, उनके बीच में यदि और नॉर आता है तो आपको उसमें ये देखना है कि जो वर्ब है वो सेंटेंस के क्लोजेस्ट पार्ट से अग्री करती है, ठीक है। जैसे कोई भी दो चीज़ मैंने यहाँ पे लिखी, फॉर एग्जांपल आप इसमें देखो the student और the committee, तो यहाँ पे देखो और से कनेक्ट किया है, इस सेंटेंस में भी और से कनेक्ट किया है, तो the student, ठीक है, और the committee members, तो ये एक सिंगल स्टूडेंट की बात है यहाँ पे और यहाँ पे कमेटी के मेंबर्स की बात है, मेंबर्स प्लूरल है, तो ये जो वर्ब आएगी ना इसके बाद वो किसको देखकर आएगी, प्रॉक्सिमिटी, यानी प्रॉक्सिमिटी का मतलब होता है पास, पास में जो है उसको देख के, ठीक है। तो पास में कौन है, ये है कमेटी मेंबर्स, तो ये प्लूरल है तो यहाँ पे प्लूरल आना चाहिए, तो ये तो सिंगुलर है, एस लगा हुआ है, यहाँ पे क्या होगा, राइट होगा, तो यहाँ पे ये एस को आप हटा दो तो सेंटेंस आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, the student और the committee members write every day. इसी में अगला सेंटेंस देखो, the committee members, अब इसको पहले कर दिया, और the student, तो स्टूडेंट जो है वो सिंगल है और उसके पास में जो वर्ब है वो प्रॉक्सिमिटी को देख के दी आएगी, तो स्टूडेंट के हिसाब से सिंगुलर आना चाहिए, लेकिन तो राइट नहीं आएगी, क्या आ जाएगी, राइट्स आ जाएगी। The committee members और the students और the student writes every day, तो ये यहाँ पे आपका करेक्ट हो गया। तो इसको आपको ध्यान रखना है रूल ऑफ प्रॉक्सिमिटी को, कि जो वर्ब है वो पास वाले को देखकर आती है यदि किसी दो चीज़ को और से या नॉर से सेंटेंस में दो नाउन को ज्वाइन किया है तो, ठीक है। समझ में आ गया ये रूल। ये है रूल नंबर सेवन। इसमें भी अक्सर एरर देखने को मिलते हैं, समझ में नहीं आते हैं क्योंकि सारी चीज़ें ये करेक्ट लगती हैं। बस देखना क्या होता है कि ये और से कनेक्ट किया है, एक सिंगुलर एक प्लूरल दिया है, तो जो प्लूरल है तो वर्ब आएगी प्लूरल और पास में यदि सिंगुलर है तो वर्ब आएगी सिंगुलर, ठीक है, ध्यान रहेगा। अगला रूल देखते हैं। अगला रूल है रूल नंबर एट, ये है आर्टिकल्स का। वैसे तो ईजी है लेकिन कुछ लोगों को इसमें भी दिक्कत होती है, तो मैंने सोचा थोड़ा सा एक्सप्लेन करके एक्सरसाइज में इसकी आपको यहाँ पे करा दूँ। देखो ए एन the simple याद रखो, तीन ही आपके आर्टिकल्स होते हैं, कब इनको कहाँ कैसे यूज़ करते हैं। द का बताता हूँ सबसे पहले।
द को कुछ स्पेसिफिक और यूनिक चीज़ों के लिए हमें यूज़ करना चाहिए, स्पेसिफिक और यूनिक, ठीक है, जिनको हम किसी और दूसरे से नहीं कर सकते, द से ही कर सकते हैं। एन का यूज़ कब किया जाता है? कोई भी वॉवेल है, यानी कि A E I O U, spelling के साथ साथ किसी भी वर्ड में यदि प्रोनाउंसिएशन इस तरीके से आता है, जैसे कि M L A, M B A, उसमें स्पेलिंग के शुरुआत में कोई वॉवेल नहीं आया, एम है, लेकिन उसका जो प्रोनाउंसिएशन है वो ए से आ रहा है। कैसे? एम बी ए, समझ रहे हो? इस तरह से प्रोनाउंसिएशन आ रहा है। तो इसके आगे भी हम क्या लगाएंगे? एन लगाएंगे, N M L A, N M B A student, ठीक है, इस तरह से होगा सेंटेंस, ठीक है। ये एन का यूसेज होता है और वॉवेल से पहले तो एन आता ही है। जैसे एग्जांपल यहाँ पे देखो, an apple, an egg, an ant, an orange, an elephant, an aeroplane, इस तरह से, ठीक है। उसके बाद देखो आप ए का कब यूज़ करते हैं। ए को हम किसी भी सिंगुलर काउंटेबल नाउन, कोई पर्सनल, एनिमल और थिंग के आगे हम ए को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और जो एन है हम उनको काउंटेबल सिंगुलर के आगे ही करते हैं, लेकिन जो स्पेसिफिक नहीं है, ठीक है। और इसको हम अनकाउंटेबल और प्लूरल नाउन्स के आगे यूज़ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। एन एप्पल्स, एन एप्पल्स नहीं होगा, एन एप्पल होगा, ठीक है। तो सिंगुलर काउंटेबल के साथ यूज़ करेंगे। ए में देखो, a is use in front of singular countable noun, जैसे कि a cat, a bird, a child, a doctor, ठीक है। कुछ भी एक चीज़ हो, काउंटेबल हो, वो थिंग हो, कोई वो एनिमल हो, पर्सन हो, तो उसको हम ए से सेंटेंस उसका बना सकते हैं। और उसमें वॉवेल देखने की ज़रूरत नहीं है, वॉवेल जब देखोगे तो एन देखना है आपको, वॉवेल दिखते ही आपको एन लगाना है, ठीक है। ये एरर भी कभी-कभी देखने को मिल जाता है। द हम कुछ स्पेसिफिक और यूनिक चीज़ें के लिए यूज़ करते हैं, जैसे कि द अर्थ, ये अपने आप में यूनिक है, एक ही है। The world, the sky, the air, the weather. तो जो वेदर से रिलेटेड चीज़ें होती है, जो एनवायरनमेंट से रिलेटेड चीज़ें होती हैं, उनमें अक्सर द लगता है। रिवर के आगे द लगता है, कोई ग्रेट पर्सनैलिटी है उनके आगे द लगता है, कोई लीडर है उनके आगे द लगता है, ठीक है। The great leader Mahatma Gandhi, इस तरीके से। तो आपको ये ध्यान रखना है कि ए एंड the का कैसे यूज़ होता है। कुछ एक्सरसाइज यहाँ पे अपन कर लेते हैं, मैं कुछ आपको बताऊंगा, बाकी आप खुद से करना। The plates are on the dining table, यहाँ पे द आया, यहाँ पे ना ए आ सकता है ना एन आ सकता है। ए कैसे लिखोगे, यहाँ पे तो एस लगा हुआ है, तो a plate is on the dining table होता तो करेक्ट हो जाता, यहाँ पे आर की जगह इज आ जाता तो वो करेक्ट हो जाता। लेकिन अभी यहाँ पे क्या होगा, अभी यहाँ पे होगा द। एक सेकेंड रुकना, एक सेकेंड। तो यहाँ पे क्या आएगा, द आएगा। The plates are on the dining table. अगला देखो, I want a burger, तो मुझे एक बर्गर खाना है या मुझे एक बर्गर चाहिए, तो I want a burger. There is O आया यहाँ पे, वॉवेल है, तो there is an orange on the table. अगला देखो यहाँ पे, she is always smiling and kind to, किन से काइंड है, स्माइलिंग है, टू द स्टूडेंट्स, ठीक है।
प्लूरल है to the students. A teacher is, I लिखा हुआ है, वॉवल है, तो a teacher is an an important person in everyone's life, ठीक है। तो इस तरह से बाकी भी आप प्रैक्टिस करेंगे इनको फिलअप को देखना, ठीक है। अगले रूल पे चलते हैं अपन। अगला रूल है अनकाउंटेबल नाउन का। कोई भी नाउन है अनकाउंटेबल है, मैं बताता हूँ कैसे कौन सी होती है। आपको कुछ वर्ड्स यहाँ पे याद रखना है, जैसे कि एजुकेशन। एजुकेशन को आप कैसे बताओगे, आपने कितनी पढ़ाई की, ना केजी में बता सकते हो, ना काउंटिंग बता सकते हो कि मैंने 10 पढ़ाई की, 20 पढ़ाई की, है ना। उसकी कोई काउंटिंग नहीं है, क्वांटिटी नहीं है, उसको मेजर नहीं कर सकते। तो उसके आगे हमेशा कैसे अनकाउंटेबल नाउन के आगे क्या वर्ब आएगी, हमेशा सिंगुलर आएगी, यानी कि इज आएगी। Education is the key to success, ठीक है। डायबिटीज़, यहाँ पे एस लगा हुआ है, है ना, तो डायबिटीज़ में कोई क्वांटिटी नहीं है, कितनी डायबिटीज़ है, डायबिटीज़ अफेक्ट होगा कि अफेक्ट्स होगा, तो अफेक्ट तो प्लूरल हो जाएगा, तो अफेक्ट्स होगा क्योंकि यहाँ पे अपने को सिंगुलर वर्ब लेना है। तो diabetes affects many people around the world, समझ में आ गया। दी इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन अभी अपन ने पीछे देखा था, तो इसके आगे जो आएगा आप कोई भी प्लूरल यूज नहीं कर पाओगे। The information obtained from the business owners, भले ही यहाँ पे प्लूरल है फिर भी यहाँ पे सिंगुलर आएगा, was relevant to include in the study, तो वर नहीं आएगा यहाँ पे, इंफॉर्मेशन के लिए आएगा, ओनर्स के लिए नहीं आएगा, तो was relevant to include in the study. अगला देखो द रिसर्च, रिसर्च की भी कोई क्वांटिटी नहीं है, मेजर नहीं कर सकते, एक अनकाउंटेबल नाउन है। The research I found on the topic was limited, were नहीं होगा, वॉज लिमिटेड होगा, तो वॉज करेक्ट होगा, तो सेंटेंस करेक्ट हो गया। तो इस तरीके से आपको देखना है कभी भी आपको, अ, क्या क्या एग्जाम्पल इनके हो सकते हैं। देखो एडवाइस भी एक इसी का एग्जाम्पल है, ठीक है, और इन्फॉर्मेशन एडवाइस की क्वांटिटी थोड़ी ना होती है, इन्फॉर्मेशन है इसी का एग्जाम्पल, डायबिटीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है, रिसर्च यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये सब जो है एजुकेशन लिखा हुआ है, तो ये सब जो है अनकाउंटेबल नाउन के एग्जाम्पल्स हैं। इनके बाद क्या आता है, इज आता है, आर नहीं आता है। ये सेंटेंस में यदि दिखता है तो ध्यान देना है कि उसके बाद इज लिखा है या आर लिखा है। चलते हैं अपने लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट रूल पर। ये लास्ट रूल है सिंस और फोर का यूज़ कब करते हैं। देखो सिंस जब अपने को किसी सेंटेंस में दिखेगा तो भी करेक्ट लगेगा, फोर भी करेक्ट लगेगा, सेंटेंस बढ़िया दिखेगा एकदम कि इसमें तो कोई एरर नहीं है, या तो नो एरर मार्क कर देंगे या फिर स्किप करके चले जाएंगे। लेकिन बहुत बेसिक और ईजी सा रूल ये है कि कोई भी देखो सिंस क्या होता है, तब से किसी भी शॉप में आप देखो जैसे एक्स वाई जेड स्वीट्स की शॉप है तो वहाँ पर उन्होंने लिख देते हैं कि हम इतने साल से हैं, तो वो क्या लिखते हैं सिंस 1996। मतलब ये जो हमारी शॉप है, ये जो हमारा बिजनेस है, ये कब से है, 1996 से है, सिंस 1996। कहीं भी आप बड़े किसी रेस्टोरेंट फेमस पे देखोगे तो इस तरह से लिखा रहता है। तो वो सिंस जो है वो पॉइंट ऑफ टाइम बताता है कि हम कब से सेवा में हैं, हम कब से हैं, हम कब से ये काम कर रहे हैं। तो सिंस जो है वो बताता है पॉइंट ऑफ टाइम को। और फॉर होता है ड्यूरेशन के लिए। फॉर ड्यूरेशन के लिए कैसे कि किसी काम को किसी एक पॉइंट ऑफ टाइम से किसी एक पॉइंट ऑफ टाइम तक किया जा रहा है, तो ये जो है इसके लिए फॉर यूज़ करते हैं। फॉर में बताते हैं ड्यूरेशन, ठीक है।
अब एग्जाम्पल आप यहाँ से देख लो, कुछ आपको क्लियर हो जाएगा। I have been making videos on YouTube for November 2021। तो यहाँ पे मैं आपको पॉइंट ऑफ टाइम बता रहा हूँ कि मैं 2021 के नवंबर मंथ से यूट्यूब पर वीडियोस बना रहा हूँ। तो मैंने पॉइंट ऑफ टाइम बताया, तो यहाँ पे फोर नहीं आएगा, यहाँ पे क्या आएगा, सिंस आएगा। ठीक है, I have been making videos on YouTube since November 2021, तब से बना रहा हूँ। अगला देखो, I have been making videos on YouTube since 10 months. तो अब नवंबर 2021 से अब तक तो 10 महीने हो गए, तो मैंने यहाँ पे ड्यूरेशन बताया 10 महीने हैं अभी और अभी भी बना रहा हूँ, तो जारी है मेरा काम। तो यहाँ पे क्या आएगा, सिंस नहीं आएगा, यहाँ पे क्या आएगा, फॉर आएगा। ठीक है, क्योंकि मैंने यहाँ पे ड्यूरेशन बताया, I have been making videos on YouTube for 10 months. ठीक है, इस तरीके से जब भी आपको दिखेगा सेंटेंस में तो आपको ये पहचानना है, पॉइंट ऑफ टाइम बता रहा है या फिर ड्यूरेशन बता रहा है। BJP government have been ruling the nation since 2014। ठीक है, तो बिल्कुल सही है, 2014 से बीजेपी गवर्नमेंट जो है नेशन को वो रूल कर रही है, तो since 2014 it's been ruling till now. ठीक है, अब ऐसा मत समझना कि वो तो आगे भी कर रहे हैं, तो फॉर नहीं है, यहाँ पे पॉइंट ऑफ टाइम है, एक ईयर की बात, ईयर की बात यहाँ पे की गई है, तो यहाँ पे सिंस आया है। यदि यहाँ पे इसी एरर को मैं काउंट कर लूँ 2022 तक, यानी कि छः दो आठ साल हो गए, तो नेशन फॉर एट ईयर्स, तो ये मैंने आपको ड्यूरेशन बता दिया। तो इस तरीके से आपको सेंटेंस में पहचानना है। ये थोड़े से सिमिलर एग्जांपल्स हो गए तो हो सकता है कंफ्यूजन हो, लेकिन कुछ और एग्जांपल्स आप इनके देख लोगे जो मैं आपको एक्सरसाइज में आगे बता रहा हूँ तो आपको बिल्कुल क्लैरिटी आ जाएगी। I have lived in London, कितने साल के लिए, तीन साल के लिए, तो उन्होंने क्या बताया, ड्यूरेशन बताया है ना। I have lived in London for three years, मैं तीन साल के लिए लंदन में रहा। Leela has been a nurse 1999, तो कब से वो नर्स है, 1999 से वो नर्स है। Leela has been a nurse since 1999। ठीक है, फॉर लिख देता तो गलत हो जाता कि 1999 के लिए वो नर्स थी, तो वो गलत हो जाता, तो यहाँ पे आपको समझना है। We haven't met dash our last year at high school, बताना आप इसका क्या होगा। I have been teaching since a long time होगा कि फॉर अ लॉन्ग टाइम होगा, ये भी आप बताना। ठीक है, the kids have been on vacation for two weeks, मतलब दो हफ्तों के लिए वो छुट्टी पे गए। तो आपको ये समझना है इसमें कि ड्यूरेशन किस में बता रहा है और पॉइंट ऑफ टाइम किस में बता रहा है। देखो ये वाला देखो, where have you been working for you had your masters degree, since होगा यहाँ पे, फॉर नहीं होगा। बिन वर्किंग सिंस मतलब जब से आपने अपनी मास्टर्स डिग्री की है तब से आप कहाँ काम कर रहे हो। Where have you been working since you had your masters degree. ठीक है, तो हेड आया यहाँ पे, यानी कि पास्ट की बात हो रही है। कोई भी रीडिंग करते हो, चाहे स्टोरी चाहे न्यूज़पेपर कुछ भी, तो उसमें ये आपको चीज़ें देखना होगी। ये उसमें उसमें तो आपको कोई ग्रामर मिस्टेक नहीं मिलेगी, उसमें तो करेक्ट फॉर्म में दिया रहेगा। तो वहाँ पे अपना रिवीजन किया करो। यहाँ पे देखो हेड दिया हुआ है, उसके बाद क्या फॉर्म दी है, पास्ट परफेक्ट के लिए क्या यूज़ किया है। तो इस तरह से आप देखोगे तो आपको एक्चुअली एरर बनाने में हेल्प मिलेगी। तो ये आपके 10 इंपॉर्टेंट रूल थे जो मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आए होंगे, ना आए हों तो इसको 2-3 बार रिवाइज करना। और ये पीपीटी का स्क्रीनशॉट मत लेना, मैं आपको ग्रुप में, टेलीग्राम ग्रुप में एक एरर फ्री पीपीटी दूंगा इसकी। ठीक है, एरर फ्री मतलब उसमें सारे जो सेंटेंस है वो अपने करेक्ट फॉर्म में लिखे होंगे, ठीक है। ये मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में दे दूंगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो आप कमेंट्स में ज़रूर बताना। ऐसे आगे और भी वीडियोस में लेकर आऊँगा Ibps PO से पहले, ताकि आपको इंग्लिश में हेल्प मिल सके और चीज़ें थोड़ी सी आसान भाषा में क्लियर हो, ठीक है। और इनमें से पक्का ये रिवाइज करके जाना, ये दस रूल तो पक्का इनमें से दो तीन रूल आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे ही, और दो दिन आजकल जो भी मॉक लगाओगे उसमें भी आपको इनमें से रूल्स देखने को पक्का मिलेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then good bye, take good care of yourself, bye.